किसी क्यूबिक यूनिट सेल में डिफरेंट साइट्स पे पार्टिकल कितना कितना कॉंट्रिब्यूट करते हैं और कैसे इस कॉंसेप्ट को इस्तमाल करके आप टोटल नंबर ओफ एक्टम्स या पार्टिकल्स पर यूनिट सेल मालूम करते हो नमस्ते मेरे नाम दिब्दलाल हैं और इस लेक्ट्चर में हम इन्हीं प्रेशनों के उत्तर खोजनी कोशिश करेंगे ओके अब बता हमें क्या पढ़ना भई कैलकुलेशन ओफ नंबर ओफ एक्टम्स और इस टोपिक को हमने टोटल दो सेक्शन में डिवाइड किया हुआ है पहले हम क्या पढ़ेंगे अगर मान लिया कोई पार्टिकल कहा है कॉर्णर पे कहां पर है कॉर्णर तो जब मैं एक एक यूरिट सेल को साइड में रखूँगा ठेक बात हाप एक काम करो आप किसी कमरे को उपर मैं चार कमरे हैं और आप उसको छट से देखो किसे देखो छट से उपर से असमान से तो आप कोई नदर नहीं आएगा तो यह कॉर्णर कितने कमरे शेयर कर रहे हैं एक दो तीन आपको आप इन इस कोर्णर पर एक अब चार कमरें बन जाएं तो इस कोर्णर कितने कमरे शेयर करेंगे है आठ कमरे ना वजई आठ क्यूंड तो इस वे अगर माले इसके उपर बहुत बड़ा क्या हो गोला ऑटको निया आपको अगर बिटा मैं काम करूं, मैं ऐसे ऐसे 8 बोक्स रख दू, 1, 2, 3 और 4, 5, 6, 7, और 8, निया आपको, तो ये कोरणर होगा, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, चार बक्स उपर, चार बक्स नीचे होगे, तो ये ये कोरणर कितने बक्स शेयर कर रहे हैं, 8, तो अगर यहाँ पर घोला हो, तो व दो एक गोले का यह गोला एक्टंवी एंच अक्टम पियुप एक्टम वक्ट्रिबूट का फिर यह कि थेल्ट तो एक कमरे में कितना कोंट्रिबूशन आगी यह वन एट्थ कॉंट्रिबूट अगर फेस पे हैं तो बताओ कितना कॉंटिवूट करेगा बताओ वन बाई टू ऐसे कैसे भई अब यह साइड में सेलक्ट दूंगा तो यहां पर गोला हो यहां पर अगर में इस बक्सें काटके क्या अगर उसको काटके यहां से और यहां पर एक मार्बल इसके बिश्वी चिपका दो वो मार्बल आधीस के अंदर वाज इसके बाहर हो फिर ऐसा गोला और लूए एसे बक्सा और लूँ उसमें यह वाली साइड ऐसे काटको तो यहां पर जो गोला होगा वह आधाई क्यों होते कहीं पर तो अगर बोड़ी सेंटर में वाज़ों तो गया हमारे पास अब इसके अंदर होगा एक गोला वाई तो इस बॉक्स साइड में रखूंगा तो वह किसी के साथ शेर नहीं होगा ना तो क्या बोलें इसको बॉठा तो इसको पूरेगा पूरा कहां कॉण्यूट करेगा क्या वन कॉट्रिव इसको बोड़ि सेंटरंगे इसको बोड़िसंटर कॉंट्रिभिशंग संप मॉन्स यापको अब आया कि एक सेंटर में होता है क्यों ऑगे पड़ोगे क्यों क्यूव beक सिस्टमस तो फिक बताओ नंबर टिकल्स पर इन सेल्प्ता करने करने का थी का मेरे पास या बन्सेघ्ट तो अगर माल लिया अला की एग्ट पे वोइड अगैणि अगर वोजिद हो तू आप कमरा तो एक मंडिर को दो कि हुए तो एक रेचार है उसक लाइड को कि अगे करता है तो änge पर करके पर चार कोंडिया माई सकता हाव को पो तो हो यह धिने बारा कितने हैं जिसमें बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा अगब कोई अबढ़ ने भी दोगे अब इंगे टोटल पार्टिकल्स और टोटल पार्टिकल्स का फ़र्मुल्ला क्या ऑगा बताओ की इस इस दो फार्टिकल्स एंड्टी कैसे आएंगे एक बटा आठ कॉंकि एक कोंट्रिबूट करता है गोड़ा एक करता है गोड़ा एक साथ कितार करेंगी यह अलगे अगर कोंट्रिबूट करता है एक बटाइब अगर को अगर पे एंग सी पार्टिकल में एंग क्या है नंबर पार्टिकल्स एक पॉर्ट तो यह कितना कोंट्रिबूट करें एक इतना करता है इंट्टु दिस यह पॉर्ट प्लस एक बटाइक को नंगरता बोड़ी सेंटर और रहेंग भी क्या होगा बोड़ी सेंटर में कितने हैं एक हैं अगर पूई तो फॉमूला आगा अगर एज सेंटर भी आप इसमें लिखो गया आप लिखना नहीं चाहिए ओके तो क्या हो जाएगा तो आप इ लोगिया या तो कॉर्णर वाली उसमें स्रफ कॉर्णर पर होते हैं या फेस वाली उसमें कॉर्णर प्लस फेसिंटर बटे हैं कुक्त उस्ट्र ओले हैं यह आपको वो क्या हो जाएगा वारे बारे और वोईड पे कोई आयन बेठी हो वोईड पे कोई तो वो भी कितना को इंट्रीट करें फिर नहीं आपको सों में वह उस्वार इसलिए आपने से निकला है असाने मुश्किल है अब आपको इसका एक्जंपल गिता हूं मान लिया कोई आपको बोल दें कि हमारे पास एक है एक अध्र की मेंत और यह आपका एक बटा आठ इंटू आठ तो कॉर्णर पे होगे प्लस एक बटा दो इंटू छे फेस्ट पे होगे प्लस एक बटा एक इंटू जीरो बोडी सेंटर में होगे तो कितना मेरे पास सम्झा आठ बटे आठ एक एक बटा दो इंटू छे तीन यह से आगया तो उनका बोले चार पार्टिकल्स के पर यूनिट इस हैं नहीं आपको और आम तोर पे में क्या बोलते हैं लोग क्या सुझते हैं कि एक्टम सूँद्टे हैं तो क्या सूचते हैं कि एक्टम होते हैं लियुदि फोलिट्टकों दो ढाणों क्या तो आप इसको एनने सील के जोड़े को अब क्या मान लो एक पार्टिकल तो एक पार्टिकल और प्रटाइब क्या होता है एक प्रटाइब को तो इससे बतो फिल क्या हो जाएगा इसे जाएगा आप इसनुंता इसको सेंट्र को दुसका अरे यहां कि यहां पर हा इसुट्स दो यहां सेअहेगा इसे अन्य को हुआ कि अन्य और जो लेटिस पोइंटम को रिठ्रेश्थ नहीं कर रहा है ने स्ट्छोश पॉइंट आप और किसे रिप्र रहा हैえ ग्रूप ओफ जो इसको कि निया पको सुमौधी हैं करी के क्को थो सकते या तो लेकर सबसकता है है रादो य तीन या चार से ंपर करेंच पर विम्त नहीं होते ते नियू स्मझे वास वार युनिट सेल एक्टमब्स हो सकते हैं मारिम सेलาก और भी जखाल मुच्त हो सकते ह sommes जैसेकiva दो क्योंकि परबने इस योट्वरस्ट हैं ने फटाकरने काऊल छोटे पर यूद Cheese पर यहां से आपको लगता है कि यूणिट सेल में पार्टेकल सर्फ कहां हो सकते हैं और फेस पे बोडी सेंटर पे यह उत्ते क्या है लेकिन तो इस तरीके से अगर मैं निकाल लूँ कि पर यूणिट सेल कितने एन ये कितने सील होंगे तो मैं एन ने सेल हुआ वह का म हन्लोक क्या माने ने सील हो एक टुकीड प्रुड़ और स्टर तो सेंटर माच मा जमा दूंँ है तो या पर यहां पर यहां पर तो नंबर ओप आ घले लुँए खित Das टुकड़े का सेंटर का जमा दूंग इस को नहीं तो तो नमबर और न और अलगल नहीं चील कि तो कॉरणर कितने लोगे अब आठ तो हर को नगए एक ने सील एक बटाच इंट वाट एक प्लस हर फेस पर क्या अटेच्छ कर दो एंडे लिए गूरुप तो क्या होगा वारे पास तीन होगा ने सील ना तो चार मेरे पास क्या आगे पर युनिट से बसक्राइब चार अने से लागे गए अगर देखूं तो टो मिरे पास क्या होगी तो एक नने ना ने और चार सीन अब कले भात तो यह लेटेघे सपोइंट हो क्या होगा स्कुच हबाए पर यू क्या हो ऑग क्य द्योख क्यों ऊंछा क्यों पहस्कूब कि एस पॉइंट्स को न होता है तो प्र पे गुरूप घ्रीकॉम चुम भाइब ऑन अब समझेह बात तो पर方 white cell कि तने सिल है चैनल तो यह इन्रों और आपको użyए कि कैसे पढ़ सकते हो कि सील एक्टम आप का रख दो एप सीसी पैकिंग में का रख दो एप सीसी पैकिंग में नी कॉर्णर पे और का रख दो तो पर उनिट सेल सेल कितने होगे अब सील को मैंने लेक्ट इस पॉइंट के मान लिए मैंने तो पर इंटू एक बटा दो तो तो तीन और चार विर्वाजी लिए पर सोन तो चार विर्वास कर अगे बांट इस लिए तो चार विर्वास क्या गारे यह फिल अपको फिर इन ने कैसे पताँ अब आने पता काव बटहें बतो एज पे कावटे एज पे और बोर्डी सेंटर में लाख वोगे यह कैसे पॉसिबल हुआ क्यों बिक में पोड़ एज पर आया नहीं रहा था कुछ भी वह एज पर मैंने यह नहीं बोला एक यूणिट माननू तब तो एज पर नहीं आया था अगर मैंने एक यूणिट मानना है एक सिंगल ब्लोक माननों उसको तब तो मुझे रखनी जूरूरत नहीं थी ना मुझे कार्खना था पर डियगष पर पर में गीठी ना दोगे पटेट है तो क्या होती है तो दिक्क शिरूर होती है अब यहां पर आपकल अपर है डिस पे तो चील का आप रहें तो इने का अपर एज पे लेगन आपके रोखें बहुंत आप Also कि तो कैसे कि इस बाराय आ जोते हैं बारा बारा एकषब कितना होता कॉंट्रिबुशन एक बटा चार तो एज वाले एन ने कितना कॉंट्रिबूट करें इस तेन यह थीन पर इक आपर बॉन छार एने कितनी आए चार और चल्ब्स पता लगा अपको तो नंबर उफ एक्टम पर इविट साइल निकालें दो तरीके है क्या है है दो तरीके एक तो क्या है स्ट्रक्चरल मोर्टिफ के चुछ क्या है तुम्हें एन्ने सिलक में क्या बोलूँगा थे एपको का रखो इसको सभी कोर्नर पे और सभी फेस्स पे ठेक है यह कुसरा अब फॉता कोगे हमने अगर मैं इसल्का रखूँगा कोड़नर पे कि अगर मैंने से ल का रखूँ का रखूँ गूँ अ कॉर्णर पे तो मैं मानले यह ए इंकत प्रफ़े-टूमें रखता हूं कोड़न पर दो थरीखर क्यों एक तुम्हें यहां खों रखों सील है क्यों तो मैंने तो क्या भाया है नहीं हो गया यह लूट टो यह थी यहां यह थे दो सीमें हैं यह यहां याइगा ले वह यहां तो मैं एन इसल्का रहा है को रुपर पे तो जब मैं इसल्कान को रुपर पे सुरी बलके CLNA क्या तो CLNA अपने अपने आप कहा परागा मैं रहा कॉर्णर पे तो अपने आप इनने कहा रहा है बतो लेकिन नंबर पार्टिकल तो सिर्फ आप रहा है क्योंकि मैंने इसको एक ब्लोक माने पूरा यह बात बोट समझ लेगी वही ने आपको सब्सक्राइब तो CLNA रखूँगा और जब मैं इस पर रखूँगा इस फेस पर सील तो इसका इन इस फेस पर इसका बलोग कर्या पहूं कुछेगा सब्सक्राइब बैट निताक प अन्य और तो यह दो क्या है इसी फेस वाले पार्टिकल का एक्सटेंशन है क्या है फेस वाले पार्टिकल का ऑलोसे कहां पहुंच?! पर दाने कि आ है तो के सेंटर पॉर्शन कहा तक पहुंच जाता है और जब मैं इस फेस पर कहा रखूंगा एक लेन ने तो उसका ने कहा जाएगा अंगली इनिट सेल के बोडी सेंटर में लेकिन आप किसी तरी किसी निकाल रहते हैं उसके प्लें होता है कि आप पता कर लो स्ट्रक्टरल मोटिफ क्या है कि लैटिस पॉइंट आपने कितने एक टम सा क्या माना कोलेक्शन क्या लिए अगे तो जिससे एक ब्लॉक मानना मैंने एक पॉंट फिर पॉंट का रखने कॉर्मर पर फेस्ट पर तो परबिट सेथे पर्टिकल यह चार अब एक पर्टिकल एक पर्टिकल एन्य थे औप्ण कर औरो निन के नियों तो पर नियु mechanical और के और निकल जो और अलग से ब्राइल कहां पर criticize डिशी घ्रटन को निकल बचंड में नकाल यह सब्छारी निकल लो नई सबसे अपकोêtes कि क्यूब की जैल में बोडी सेंटर में पर्टिकल सब्सक्राइब करता ना यह तो क्या था सिंपल पर मिट या फेस या अभी भी नहीं थैं कि समझे बात वह तो वहां पर जो प्लोक नी पार्टिकल का उसका एक्टेंशन का पहुंच रखा है बोडी सेंटर है अगर आपको फिलाल इसमें कुछ कंफूजन रहता है ना तो गवरानी की जरूरत नहीं है या बड़ी क्लास में जाके सीख जाओगे अभी आम तोर पे यह इसले मॉटिफ की बात नहीं करते हैं कैसे पढ़ते हैं सी इल अलग से निकालते हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर इविट सेल निकालने के लिए बस ध्यान ही रखो लैक्टिस पॉइंट हमेशा एक्टम को शो निकरता है लैक्टिस पॉइंट गुरूप ओफ एक्टम को नहीं भी शो कर दिसे मापको बताऊं एक अपाउंड होता बी एक जैडन वी टू ओसेवथा ने जो इसकी एंट सेल न इसमें सिर्फ चार लेक्टिस पॉइंट होते हैं पर यृट पॉइंट पॉइंट कितने हैं लेकिन इसमें एक लेक्टिस पॉइंट इस ही को बोलते त तो पर उनित कितने हो चार न कितने होगे चार समय दर्व कितने हो गए आ manos खा समय गए और ओस कितने हैं अट्डा युस से रही तो इस पोंट तो दो मिलेंगे चाहां मिलेंगे लाजै कि हम बिलेकं बॉर्ठ एक पॉएश पर एक अटम नहीं लाजैए गुरूप आपको पले पड़ी तो आप सिंपल मेठोड से इसको ट्रीट निकाट रखते जैब बार वह निकालते हों तो कुछ नहीं पले पड़े तो गपर है निए बात निया आपके इसको डीटेल सीख जाओ गयोगे अच्छ था नेंट सेल कहसे है फेस इसको फॉर्मूला क्या होगा बता बखाओ लेकी पार्टिकल होगे पर है बता है इफ दिए फोर्मूल और उनिट सेल बिएव जाइड मोटीफ नंबर औफ और सील यह अचार होगे क्योंकि number of any seal क्यांगे मेरे पास फेस सेंटर में नंबर फ्रेटिस पंट कितने होते हैं अरे छे फेस के तीन हो गए आठ को दर्गाइक हो गया चार होते होंगे तो चार एने सी लोगी तो सील में तो सील चार होगे उसने सील ही पुछा है आगे आपको है कि यह आपको है पका है क्या अरे वो टाइप हो मिस्टेक है एक आज जाएगा अंसर सीकरो इसको है नहीं आपको यह बताओ है अग्या पूर पढ़ा है तो भाई इस लेक्चर में अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्णिया सुझाओ है तो आप मुझे नी उत्तर देने की पूरी-पूरी कोशिश करूंगा तो भी ठीक है मिलते हैं अगले लेक्चर में तब तक के लिए नमस्ते